नमस्कार स्वागत है आपका आप देख रहें इंडिया पोश्ट नियूज खबर है सिध्धार्थ नगर से जहां पुलिस और बदमाशों की बीच हुई मुटभेड में एक बदमाश और सा एक संबिस्पेक्टर घायल हो गए घटना आज सुबह चार बजे की है पुलिस और बदमाशों की बीच यह मुटभेड उस वक्त हुई जब सुबह करीब चार बजे बांसी कोतवाली पुलिश गस्त पर थी तब ही उन्हें मोटर साइकल पर दो युवक आते दिखाई दिये पुलिस ने उन्हें रोकने का प्रि पुलिस की हिरासत में है घायल एसाई और बदमाश का इलाज बासी चिकस्ताले में किया जा रहा है जहां उनकी हालत खत्रे से बाहर बताई जा रही है मौगे पर पहुंचे पुलिस कप्तान विजे धुल ने बताया कि घायल बदमाश अजै सिंग पडोसी जनपत संतकबीर नगर का रहने वाला है यह शातिर बदमाश है कई लूट की वार्दातों में भी शामिल रहा है इसकी पहले सी तलास की जा रही थी सिद्धार्द नगर से धरमविर गुपता की रिपोर्ट आप देखते रहे इंडिया पोस्ट नियूज जजबा सच बिखाने का कि बदमाश चे किस तरह को बदमाश हो मुलविड कहा हूं लिए क्या हाल गुआ है यह देवरिया नहर पुलिया के पास हमारी भासी थाने की थाना द्यक्ष और उनकी टीम चेकिंग कर रही थी कि एक संदिक थालत में एक मोटसाइकल पे दो लड़के आए इसको रोकने का प्रियास किया तो उन्होंने पुलिस पार्टी पे फाइरिंग की जाववी फाइरिंग में उन्हों से एक बदमाश को पैर में गोली लगी है बदमाशों की फाइरिंग में हमारे सब इंस्पेक्टर अजय सिंग के हाथ पे गोली लगी पुलिस की गोली लगने के बाद से दोनों को हिरासत में ले लिया इनकी जो पहचान हुई है अजय सिंग और बबलू यह दो अपरादी है अजय सिंग का काफी क्रिमिनल हिस्ट्री है और मुल रूप से संद कभीर नगर से भेहने वाला है उसके जनपद में भी अपरादों में उनकी सनलिपता पहले रही है इ जो लूट हुई थी उसमें भी आजय सिंग की संदीपता के हमारे पास साक्ष है उनसे बाकी पूश्टाश की जा रही है फिलाल वो दोनों प्राफिक अ कि भी रेही है उनसे लिसे की बीज़ है उत्ड में खफ़ाधी है कि ज हमारी है, आ रही है उत्में प में उड़ायता थाटे करिषक उनसे डाज़ा पले उनसे बाके आप से सक्षिए hourवमण में जनसे प情साओी है ऱarpाव ढ़ działa है पंसे गmost、से इह ठाप जार श्राशर में